देश में बीते 10-11 वर्षों में गाव और शहर के बीच की खाई कम हुई है अब गाव के लोग भी शहरों की तरह ही खर्च कर रहे हैं इस दोरान लोगों का खाने पर खर्च कम हुआ है जब की बाकी चीजों पर बढ़ा है इस दोरान देश में गरीबी भी कम हुई है यह सभी जानकारी केंद सरकार द्वारा जारी की गई एक रिपोर्ट में सामने आई है देश के परिवारों द्वारा किये जाने खर्चे को लेकर किये गई पारिवारी को भोग व्यासवे के आकड़े जारी किये है यह सवे अगस्त 2022 से जुलाई 2023 के बीच में किया गया था यह सवे का 76 वासंच करण था इसमें कई महत्वपून जानकारिया निकल कर आई है इस रिपोर्ट में एक व्यक्ति के प्रतिमा खर्च को लेकर जानकारी दी गई है इसमें गावों में रहने वाले और शहरों में रहने वाले लोगों का अलग-अलग आखड़ा दिया गया है नई रिपोर्ट के आखड़े दर्शाते हैं की गाव और शहर के खर्चे के बीच की खाए भी कम हुई है अब दोनों के खर्चे में 71 प्रतिशत का अंतर है जब कि 2011-12 में यह लगवग 84 प्रतिशत था इसका अर्थ यह निकलता है कि अब गावों में भी वह सुविधाय पहुंच रही है जो पहले मात्र शहरों में उपलब्ध थी और लोग इन पर खर्च भी कर रहे हैं